आगर शोनक जी सूती जीने पूछु कि बिदूर जी जारे तिर्थी यात्रा करवा माटे अने एमनों त्याग आत्रा करवा माटे गया और एमनों त्या दूरो त्या मेत्री रुशी साथे जे सप्संग था ए घठा हमने समधा गला इने साथे जहियां वी जो सकंद विराम्ध हो आओ त्रिजा सकंद मा प्रवेश करिए श्रिभागवत भगवान दिखी जैवा त्रिजो सकंद सर्ग लीला तेंत्रिस अध्याय सुझ जी कहिए एक वार्णी वाद छे द्वार का नात युदिश्टीर जीना पांड़ों ना तरफ थी हस्तिनापूर पधा रहा शांती नो प्रस्ताव लईने दुत्राश्ट पासे आवी ने वाद करी कहिए पांड़ों ने एक एक गाम आपे दियो तो यह आए युद्धन थाए दुरियो धन्न मांगें दुरियो धन्न मांगें द्वार का ना थे कहिए एक गाम आपे दियो भूवचन आप उछो युद्ध नहीं थाए तुरियो धन्ने कहिए एक गाम तो सुई राखवा जेटली भूमी पंड ये पांड़ों ने नहीं आपो युद्ध करें प्रस्ता आवन अस्तिकार करें राष्टे कहिए युद्ध धशे आप छोड़ों आप तो आ दुरियो धन्ने आपना आत्ता स्वात्ता माटे भूजन माटे भूव व्यवस्ता करी छे आप तो भूजन आरोगे प्रगी कहे हो के ना मारी प्रतिक्षा कोई करी रही छोगों तो त्यांत जेनरज भूजन करेश्ट बेकारण थी कोई व्यक्ति कोईने भूजन करतू हो एक तो यह नहीं आवश्क्ता हो है तो यह कोई दो जम है अथ्वा तो कहीं के नो स्नेह नो सम्मंद हुए तो यह न क्या भोजन था है तो मारी तो कहीं यह भी भोजन नहीं आवेशक्ता छे नहीं अन्यों कहीं स्नेह पन छे नहीं के हूँ तो मारे भोजन कर दो भोजन तो मन मिले इष्ट मिले मिले भजन संगरीत दाके संघी राखिये खान पान और प्रीत मन मिलता हो इष्ट मिले मिले भजन संगरीत इवा व्यक्तियों साथे खान पान प्रीत थाई शक्य तो यह वी कई प्रीत छे नी तो यहां तो हूं भोजन करिश नहीं त्यां थी बदु छोड़ी ने प्रभू पधारिया विदूर जी ना घरे विदूर जी सुद्भाजी प्रभू ना अनन्य भग्त इमनी सेवा करे त्यां भोजन ने त्याग करें तिरसकार करें कि मारी कोई वी आवश्यक्ता नतिन अईया केचे कि मने भूख लागेचे तो भगवान तो भग्तो ना मन येनो जे भाव छे एनू भोजन स्विकार करें चे बाकि सामग्री तो एनसु सामग्री नी आवश्यक्ता चे तो अहिया विदूर सुद्भाजी नो भाव हतो तो ये भाव ने आरोगवा माटे भगवान इनना धरे पधार्या प्रभुना सुन्दर स्वरूप रूप माधूर्य ने जोईने एवी अवस्था थाई तो छाल छाल तो भगवान ने आपता जाए ने फल नीचे ने प्रभु ये प्रेम ती ये छाल ने आरोगता जाए चे पत्रम पुष्पम फलम तोयम ये भगता अप्रय अच्छती जे जीव मने प्रेम थी समर्पण ना भाव थी एक पत्र पुष्प फल तोयम जल धरे चे हूं एननो स्विकार करूँ छू बस भाव समर्पण थी प्रेम थी समर्पण हूँ जोई खुप कखुए प्रेम थी एननो जे भोग भर आवया एक छाल आरो गया ते आज विदूर जी आवया विदूर जी ने युद्धना समाचार कहया पहु के युद्ध तो थशे ये समाचार आप़ी ने द्वारकाना थ्यांती पधा रहा विदूर जी आवया धुदराष्ट पासे आवे इने निती निवाद परे के आपने पांडु राजा ना स्वर्गवास पची इमना प्रति निधी ना रूपमा आपने सिहासन उपर आपनो राज्या फिशेक थैवा तो अवे नियम अनुसार इमना पुत्र नो राज्या अधिकार मढगू जोई है कारण के राज निती नो नियम छे वे आंधुडव्रति राजा नो बनी शके ना प्रतिनी धिना रूपमा इमने बेसाड़ाता अंडु दुत्राष्ट पुत्र ना मोहमा एवा अंध बनेला कहीं पने निती इमने सामड़ी नहीं दुर्योधन ने खबर पड़ी के विदूर जी आवी ने अपत्राष्ट ने आवी वात करी दुर्योधने घणा कड़वा शब्द विदूर जी ने कहया कि जे थाली मा रेक खाये जे थाली मा छेद करे चे मारी नींदा करे झागु अपमानित शब्द कहया पड़्विदूर जी चुप चा पूबा जे भक्त छे भक्त माटे मान अ अपमान अशुन다 एक द्रश्टी एनी हुने कम खिए पूलागा, आप आप करिस्से तो त्यां छोड़या अने पच्छी हसनापूर भार नबधो त्याग तरीने तिर्थ यात्रा करवा माटे निकला एजे महाभारत नू युद्ध थ हुए वो तो एमा एक विदूर जी अने बल्राम जी आप बेजना ये युद्मन हाता तिर्थ यात्रा गरता गरता विदूर जी ब्रजमा आवया ब्रजमा उधावजी साथे नो मिलन थयो उधावजी साथे सत्संग थयो उधावजी ए ठाकोर नी घणी बधी बाल लिलाओ नू स्मरण श्रवण विदूर जी ने करावयो कानके उधावजी पन जारती ब्रज गया हाता त्यारती एक ब्रज माटे इमने एक विशेश प्रेम गोपी जनो माटे यश्वदा मा साथे एक विशेश इमनो लगाओ थयो ते घणी बधी ठाकोर जी नी बाल लिलाओ नू वैणन जे इमने श्रवण कर्यू हतु यश्वदा माथी गोपी जनो थी ए बढ़ा प्रसंगो विदूर जी ने समढ़ावया भगवान ना सुधाम पधारवाना समाचार विदूर जी ने कहया प्रभुना सुधाम पधारवाना समाचार विदूर जी ने जारे खबर पड़ी अरदे खूब द्रवी भूत उथयो उधाव जी ये कहुं कि ए समयमा अंतिम समयमा आपने याद करया हाथा विदूर जी विचारवा लागया प्रभु मने एस समय याद कर विदूर जी ने आपना माटे संदेश मेत्रि रूशी पास से राखे उछे तो प्रहुनी आज्या हती के आप मेत्रे रुशी ने जईने मडो विदूर जी उधाव जी एक विजाने आलिंगन करी ने खुब प्रेम भाव थी छूटा पड़या याने पछी विदूर जी मेत्रे रुशी पासे गया मेत्रे रुशी पासे जैने खुब सुन्दर सत्संद थायो खुब सुन्दर एक प्रश्न करे सुखाय करमाणि करो तिलोको नते सुखम वान्य वान्य विन्देत भूयस्तत एव दुखम यदात्रयुक्तम अगवांव देन्द जनांसे प्रिष्ना दिमुखस्य तेवांव अधर्मशीलस्यस्यस्यूखितस्यद अनुग्रहा येह चरंति नूनांव भूतानि भव्यानि जनांग अस्यद विदुर जी कहते हैं रूशी मुझे ये बताईए कि जब प्रत्यक जीव सुख के लिए कर्म करता है तो उसके जीवन में दुख क्यों आता है हर एक का कर्म सुख के लिए है फिर भी दुख आ रहा है क्या कारणा कितना सुन्दर ये प्रश्ण हम सब के लिए है आपने बधा सुख माटेज कर्म करिये छे तो पन दुख जीवन मा आवे छे मैत्रे जी कहते हैं विदोर जी आपका ये प्रश्ण बड़ा सुन्दर है भागवत मा प्रसंगों मा घणू जानवा मड़े छे कि केवा केवा प्रश्ण आचार्यों पुछया छे किसे किसे प्रश्ण होने चाहिए किसी किसी जिग्यासाय होनी चाहिए और हमारी जिग्यासाय कुछ और ये विशेयों के प्रति होती है किसे प्रश्ण होने चाहिए कितने प्रसंगों में हम देखेंगे कि प्रत्यक जीव जब सुख के लिए कर्म करता है तो दुख क्यों आता मित्रे जी ने कहा आपका ये प्रश्ण बड़ा सुन्दर है पर ये मनुश्य दुख के स्थान पे सुख ढूंडता है जहां सुख है ही नहीं वहां सुख खोजेगा तो तहाथ में सुख आना ही नहीं ये दुख मिलेगा संसार के किसी भी व्यक्तिया किसी भी पदार्थ में सुख है ही नहीं शेवलभाचार जी ने संसार को अग्यान रूप माया रूप जाना उसको मिथ्या बताया संसार मिथ्या और मिथ्या में हम आनंद ढूंडते हैं वस्तुओं में, पदार्थों में, व्यक्तिओं में तो फिर आनंद आएगा कहां से केवले के सुखनों आभास मात्रश है तो जीव खोटी जग्या है सुख गोती रहे चानक के अपनी नीती में कहते हैं सुखस्य मूलम धर्मह, सुख का मूल धर्म है आगे कथा आती है धर्म के परिवार की कि धर्म बताया गया कि धर्म की तेरा पत्नी है उन तेरा पत्नी में से एक पत्नी का नाम है शान्ती और धर्म और शान्ती से उनका जो पुत्र हुआ उसका नाम है सुख वो कथा हमें क्या बता रही है हमें क्या चाहिए सुख तो सुख कहां से आएगा शान्ती से शान्ती के से मिलेगी वो तो धर्म की पत्नी है तो जहां धर्म है वहां शान्ती है और जहां शान्ती है वहां सुख है हम सुख से शान्ती को ढूंडने का प्रयास करते हैं पर वेश्न वो शान्ती के बेटे का नाम है सुख सुख से शान्ती नहीं मिलती है शान्ती से सुख मिलता है हम सुख के पदार्थों के पीछे लगते हैं कि आ भेगू करू आ भेगू थाए तो मने शांती मलसे शांती मलसे पर भाला शांती नो दिक्रों छे सुख तो शांती हसे तो सुख आऊ से न शांती तो धर्मनी पत्नी छे तो जिया धर्म छे धर्मा चरण छे त्यां शांती छे ये बात को याद रखना इसलिए सुखस्य मूलम धर्मः दुख आने के साथ द्वार है एक दुराचार दुसंग दुरबुद्धी दुराग्रह दुरव्यसन दुरभाग्य और दुष्चरिक्त्र ये साथ द्वार से दुख आता है और प्रायह तीन कारण दुख के देखे गए काल कर्म और सुभाव कई बार काल दुख का कारण होता है समय गणिया बहु प्रयास करिये पर आपनों काम सिद्ध न था है बने जनी काम तो समझी जावा समय जेवो छे ये समय भी निकल जाएगा क्योंकि दुख और सुख ये तो समय के पहलू है दुख है तो सुख भी आना है और सुख है तो दुख भी आना है जो दुख का अस्विकार करेगा उसे सुख मिलनी पाएगा तो समय दुख का कारण है काल तो पेशेंस धेर ये बना के रखो कि ये समय निकल जाएगा एक बार एक ख्रिश्य ने एक गुरू से पूछा कि बताएए गुरु देओ इसी एसी कौन सी एक बात है जिसको सुख में याद करने से दुख होगा और दुख में याद करने से सुख होगा गुरू ने कहा ये वक्त गुजर जाएगा इसको तुम दुख में याद करोगे तो तुमें सुख मिलेगा और सुख में याद करोगे तो दुख आएगा ये वक्त गुजर जाएगा तो दुख है तो चला जाएगा समय समय का काम करता है तो काल दुख का कारण है तो सहन करो कर्म दुख का कारण है जिसे दुर्गसन है दुष चरित्र है दुराचारण है दुख संग है तो दुष कर्म छोड़के सत्कर्म करो मनुष्य खुद के कर्म से ही दुखी होता है जिन्दगी शीचीज छे गाओ तो ये गीत छे सुख मड़े के दुख मड़े कर्मनी ये रीत छे जो बनो प्रेमी तमें तो हर मनुझमन मीत छे अंद धाई ना चालशो राह वच्चे भीत छे हम अपने कर्ण हम अपने दुख का कारण किसी और को मानते हैं ये ही हमारा सबसे बड़ा अज्यान है ये ध्यान में रखो आना लिदे मन दुख हाई वो अरे पन आटली ते एक्सपेक्टेशन इनी पास राखी जिकेम अपेक शाएं दुख देती है आशाही परमम दुख्खम तुम आशाही मत रखो अपेक्शाओ राखी पजी क्यारेक पूरी थी ये तो वधर अपेक्शाओ बंधा इना पूरी नव थाई ओलो आम ओलो तेम अरे तारी अपेक्शा इने कोई जवाबदारी लिदी जे पूरी करें नव पण थाई तो दुखी तु तारा लिदे थी होचे तु एने सुका माने छे आप आप आप्डू अपग्यान तो हमारे दुख का कारण किसी और को मानना ये हमारा अज्ञान है सुख मड़े के दुख मड़े कर्मनी ये रीत छे जो बनो प्रेमी तमे तो हर मनुजमन मीत छे अंद थाई ना चालशो राह वच्चे भीत छे बेखबर ने तो हवे मोत थी पन परीत छे जिन्द की इशी चीज छे गाओ तो एक गीत छे तो कर्म जो दुख का कारण हो तो दुशकर्म छोड़ सत कर्म करें और तीसरा कारण है स्वभाव घणाना स्वभाव जेवा होए दुखी या स्वभाव ना लिदे वधारे मनुष्य दुखी था तो होए चे पोता ना सभाव ना लिदे दादाजी पित्र चरण आग्या करें कि जन्द सभाव सारो नो हो इप्रभाव पढ़वानी कोशिश करें बड़ी सुन्दर आग्या आप करते हैं मुझे कुछ बात याद है कि जिसका सभाव अच्छा नहीं है उसका प्रभाव भी अच्छा नहीं पढ़ेगा जिसका सभाव अच्छा है तो प्रभाव अपने आप अच्छा पढ़ना ही है जिसका सभाव अच्छा नहीं है उसको सब जगे अभाव ही अभाव लगता है तो सभाव दुख का कारण है विदूर जी ने कहा रुशी और मुझे ये बताईए भगवान ये सुरुष्टी का सर्जन के से करते हैं सुरुष्टी सर्जन का इतिहास आप मुझे बताएं रुशी ने कहा कि जब ब्रह्मा अंड रुक अंड जब ब्रह्मा अंड एक अंड के रूप में था तब उसमें पच्चिस तत्वों ने मिलकर सुरुष्टी की फिर वह अंड विदेण हुआ और उसमें से एक विराट पुरुष निकला जिन्होंने जल को अपना निवासस्थान बनाया इसलिए उनका नाम हुआ नारायन तो हमारा विज्ञान हमारा आध्यात्म ये हमें बताता है कि ब्रह्मान वह एक अंड के रूप में था और वह अंड विदेण हुआ आध्यूनिक विज्ञान भी कुछ एज़ी बात करता है कि जब एवलुशन ऑफ यूनिवर्स में वो एक नुकलियस था वो नुकलियस की बात करता है अकॉर्डिंग टू बिग बैंग थियरी अफ फिजिक्स कि वो नुकलियस था और वो नुकलियस में स्पोर्ट बैंग स्पोर्ट हुआ उसमें से पूरी सुरुष्टी की रचना हुई तो वो विज्ञान कहता है कि वो नुकलियस था हमारा धर्म अध्यात में कहता है वो एक अंड था जो विदेण हुआ तो बात एक जैसी ही है विज्ञान अभी वो बात को नहीं जानता है कि वो अंड कहां से आया पर हमारा भागवत हमारे शास्त्र जानते हैं कि वो अंड कहां से आया उसमें से वह विराट पुरुष निकले उसकी नाभी में से ब्रह्मा जी ब्रह्मा जी को आज्यादी नावी में से कमल कमल में से ब्रह्मा जी उनको आज्यादी के सुष्टी का सर्जन करो ब्रह्मा जी ने मन से भगवान का ध्यान धरा जल्चर बनाए थल्चर बनाए दो पेरवाले प्राणी चार पेरवाले प्राणी अनेग प्राणियों की रचना की फिर भी संतोष न हुआ फिर ब्रह्मा जी ने सनक सनंदन सनातन सनतकुमार यह चार निवृत्ति परायन मुनियों को प्रगट किया उन मुनियों को आग्या दी कि अब आप अस्रुष्टी का विस्तार करो पर जन्म के साथ ही ये सनत कुमार चारो रुशी निवृत्ती परायन थे यानि किसी भी प्रवृत्ती में इनकी रुची न थी ब्रह्मा जी की आग्या न मानी ब्रह्माजी को क्रोध हाया कि मैंने इनको प्रगट किया और मेरी आग्या का उलनन कर रहे हैं क्रोध हाया क्रोध को शांत करने का प्रयास किया बुद्धी द्वारा पर वह ब्रह्माजी का क्रोध उनकी भ्रगटी में से प्रगट हुआ और प्रगट होते ही एक बालक के रू इन ग्यारा नामों से भी पहचाना जाता है उनके ग्यारा नाम हुए फिर ब्रमाजी ने रुद्र को आग्या दी कि अब आप सुरुष्टी का सर्जन करो विस्तार करो रुद्र ने अपने सभाव और गुण के अनुसार भूत प्रेत पिशाज की सुरुष्टी की रचना प् अग्या से फिर रुद्र ने तपस्ट सियामिएं अपना मन लगाया और फिर ब्रमाजी ने अपने दस मानस पुत्रों को प्रगट किया ब्रमाजी के मन से मरीची प्रगट हुए मुख से अंगिराखान से पुलत से नाभी से पुलह हाथ से कृतवु पुचा से ब्रभु प्राण से विशिष्ठ अंगुठे से डक्षर नेत्रों से अत्री और ब्रह्मा जी की गोदि से नारज जी का जन्म हुआ ब्रह्मा जी के दाएं वक्षश्वल से धर्म पीठ से अधर्म का जन्म हुआ ब्रमाजी के रदय से काम, भ्रोंस से प्रोध, होश्ट से लोब का जन्म हुआ ब्रमाजी के छाया से देहुतीजे के पती, करतम रुशी का जन्म हुआ इस प्रकार पूरे उनके श्रियंग में से ही हस्तरश्टी की रचना हुई फिर भी उनको संतोष न हुआ फिर ब्रह्मा जी ने आगे चलकर ब्रह्मा जी के स्वरूप में से एक पुरुष और स्त्री का युगल स्वरूप प्रगट हुआ जो पुरुष भाग था वह मनु महराज स्वायम्भु मनु और जो स्त्री थी वह सत्रुपा मनु सत्रुपा का आग्यादी के अभा आप आपके जैसे मैधूनी स्रुष्टी प्रगट करो regulate for का सर्जन करें प्रजा प्रगट करें पर प्रजा के रहने का स्तान तो प्रथवी है और प्रथवी का तो प्रत्वी तो सुरक्षित हो ब्रमाजी विजारी कर रहे थे उसी समय ब्रमाजी के नासिक आमें से ब्रहा भगवान प्रगट हुए और सुंगते सुंगते रसातल में पौँचे प्रत्वी जी को उठाया वही पे हिरण्याक्ष आया हिरण्याक्ष का ब्रहा भगवान में विदुर जी ने प्रश्ण किया अरे आपने महराज ये कथा का बड़ा शंक्षित किया मुझे ये बताईए कि सुष्टी सर्जन के पूर्व वर आक्ष्य सुकौन था जो पृत्वी को चुरा कर ले गया और फिर आगे एक अध्याय में हिरन्याक्ष के पूर्व जन्म की कथा पाच अध्याय में वरहा जन्म की कथा बताई फिर मनु और सत्रूपा उनके वहां पे दो पुत्र और तिन कन्याओं का जन्म हुआ एक पुत्र का नाम आक्युती देव हुती और प्रसूती पुत्र उत और ये देव हूती जी ने बड़े प्रेम से बड़ी निष्ठा से करदम रुषी की सेवा की यहां पर स्त्रि धर्म बताया कि वहारुषी करदम रुषी कैसे प्रसन हुए तो देव हूती जी के क्या लक्षन थे उसका वर्णन किया विश्रम्हेन आत्मशोचेन गौरवेन दमेनच शुश्रू श्रया सोहरदेन वाचा मधुरया चपू देव गुतिजी के यहां सुन्दर लक्षन से करदम रुशी प्रसंद हुए कहा के बोलो आपकी क्या इच्छा है देव गुतिजी ने कहा हरेक वेसे हरेक स्त्रीकी मनु कामना रहती है के अच्छे पती उसको अच्छा पती मिले और अच्छे संसकारी पुत्र की माता बने तो बस आपकी कृपा हो तो पुत्र हो एसी मेरी इच्छा है और फिर करदम रुशी ने अपने तपोबल से एक दिव बड़ा विमान बनाया सिद्ध किया उर्स विमान में कपिल देव गुतिजी और करदम रुशी ने प्रवेश किया सो वर्ष तक उसमें विचरन किया फिर ध स्याओं कि प्रवर्त करने के लिए सन्यासद्र हम बताने के लिए वागवान स्वय मकपीदंरूप से देव हुदिजी ने अपने पिता करदम है